Hello guys, this is Naveed Electration. ये जो वीडियो देख रहे हैं ना आप, सही बात है, चार से पाँच महीने लेट हो गया। असल में क्या है ना, इस वीडियो में जो आप मोटर देखने वाले हैं, वाइफर का जो स्प्रे वाला मोटर है, ये असल में ऑटो में नहीं आता, ये कारों में आता, कारों में या एसयूवी ट्रक गाड़ियों में, बड़े-बड़े गाड़ियों में आता, ये ऑटो में नहीं आता। तो हम लोग क्या करें, इसके ऊपर रिसर्च करके इसको अलग से हम लोग खुद तैयार करके फिर इसके ऊपर अप्लाई करें, जब जाके ये वीडियो बन रहा। तो असल में क्या, बहुत पहले बोला था मैं कि इसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा करके, पर लेट हो गया, तो उसके लिए I am sorry. क्यों बोले तो देखो, होना बोल के लेट नहीं करा मैं, इसको बनाने में, तैयार करने में लेट हो गया, पर अब कोई प्रॉब्लम नहीं, ये हंड्रेड परसेंट बन के तैयार हो गया। और मैं गारंटी दे रहा हूँ, इस साल जब मैं ये वीडियो अपलोड कर रहा दो हज़ार तेईस में, आज से पहले ऐसा वीडियो पूरे यूट्यूब पे आपको शायद आप गूगल पे भी ढूंढेंगे तो नहीं मिलेगा। क्यों बोले तो पहली बार हमारे इस चैनल पे आपको ये वीडियो देखने को मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमारे पास ये बॉक्स आ गया हमारा, जिसमें पूरा कंप्लीट किट है वाइफर का, मतलब वाइफर वा, वॉश स्प्रे का। तो ये बॉक्स को हम फटाफट पैकिंग खोल के बाहर निकालेंगे। तो इसमें देखेंगे क्या क्या है, तो बहुत कुछ दिख रहा है इसके अंदर सामान। तो सबसे पहले पाइप है, एक डब्बा है, और ये कवर में कुछ एक बटन है, और शायद ये नोज़ल्स हो सकते। हाँ बिल्कुल नोज़ल है ये, जो कारों में बम्पर के, सॉरी बानट के ऊपर जो आते ना, वो ये बिल्कुल दो नोज़ल्स है। और ये एक हरन का पट्टी है और एक स्विच है। तो इसमें तीन वाल वाला ये नोज़ल है, मतलब एक ही नोज़ल के अंदर से तीन स्प्रे निकलते, मतलब तीन दिशाओं में अलग-अलग जगहों पे पानी जाता है इसमें। तो खैर अच्छी बात है, ये दो नोज़ल है, अगर कभी फ्यूचर में एक ख़राब भी हो जाए या जाम हो गए तो दूसरा हम इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये एक हरन का बटन है, शायद ये हाँ मोटर के लिए है ये, जब इसको हम ऐसा प्रेस करेंगे तो मोटर ऑन होता और पानी बाहर निकलता। और एक पाइप है ये, जिसकी लेंथ तो अच्छी खासी है, मेरे ख्याल से दो ढाई या तीन मीटर के करीब करीब है। और पाइप की बिल्ड क्वालिटी भी बहुत धारकारी है, मतलब लाजवाब है। और ये डब्बे पे देखो कुछ अजीब से ये रबर लगे हुए हैं। और ये डब्बे के ऊपर यहाँ पर भी देखो वाइफर, असल ये जो डब्बा है ना, ये आपको गाड़ियों में मिलता ही है। और ये कुछ वायरिंग है किट अलग से, तो इसको भी आगे देखेंगे। और एक फाइनली एक डब्बे में या एक मोटर का बॉक्स, यस ये एक मोटर का बॉक्स है, मतलब ये एक डीसी का वाइफर मोटर है। ये आमतौर पे कारों में रहता, जितने भी गाड़ियों में ये वाइफर का वाशर मोटर रहता ना, तमाम में ये मोटर लगता, बस उसको ही एडजस्ट करके अल्ट्रेशन करके मतलब एक किट तैयार कर लिए सो है ये। तो खैर आपको ये सारे के सारे चीज़ें अगर आपको ख़रीदना है तो मिल जाते हैं ऑनलाइन में भी, कोई ऑफलाइन में भी। और ये देखो बहुत अच्छी बात है, इसमें फ़िल्टर भी मिल जाता है ये मोटर में आपको।
असल ये फ़िल्टर क्यों लगाते बोले तो देखो ये जो ये मोटर है ना, इसको यहाँ पर लगता है फ़िल्टर। असल इसको लगाने की वजह क्या है, इसके अंदर कचरा नहीं जाना बोल के लगाते हैं। मतलब कचरा, डस्ट, मट्टी वगैरह जाने से मोटर जाम होती है और पानी का प्रेशर कम हो जाता। तो यहाँ से पानी आके यहाँ प्रेशर से बाहर निकल जाता। और ये रबर जो है इसके ऊपर एक ऑयल सील का काम करता है ये। तो ये जो रबर है ना, सबसे पहले इस डब्बे में लगा देते इसको। लगाने के बाद देखो ये बहुत आसानी से बढ़ जाता रबर, कोई हार्ड काम नहीं है और इसमें कोई फेविक्विक या ग्लू गन और एम सील वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, पर ये जो मोटर है, ये मोटर थोड़ा सा हार्ड बैठता है इसमें। और ये देखो ये जो मोटर का मोटा वाला वाल है वो अंदर जाएगा। और बाज़ाब्ता हमको समझ में भी आ रहा वीडियो में कि ऐसा सामान देखने के बाद कि कौन सा आइटम कहाँ पर बैठेगा और कौन से आइटम की जगह कौन सी है। तो ये देखने में भी बहुत आसान है, कोई बड़ा हार्ड इंजीनियरिंग काम नहीं है, बहुत आसानी है मेरे हिसाब से। तो खैर इस वीडियो को आप देखो, बहुत आसान भी है। देखो बैठ गया। यहाँ से क्या है मालूम, और भी गाड़ियों में देखा मैं, कारों में और लारियों में भी, यहाँ से पानी जो है ना यहाँ से आके फ़िल्टर होके बाहर निकलता, पर इसमें लीकेज नहीं होता पानी। वो एक ख़ास बात अच्छी है। मतलब ये जो आइसिल लगा हुआ है ना यहाँ से, इसमें तो पानी लीकेज नहीं होता, बिल्कुल जितना पानी हम रखें उतना ही रह जाता। और ये डिब्बे में से खोलने के बाद देखो यहाँ से ढक्कन खोल के हम पानी डाल सकते हैं और ये डब्बे में तकरीबन दो लीटर तक पानी आता। और ये पाइप भी जो है ना बहुत अच्छा खासा पाइप है और ये कुछ वायर है। और यहाँ पे देखो दो क्लिप लगे हुए हरन के और एक बटन है और एक एक पट्टी है इसके साथ। मतलब इसके जो जो सामान लगते हैं पूरा A to Z complete kit है। और ये है हमारी गाड़ी, ये बजाज का है, बी एस फोर वाला मॉडल है। अगर बी एस थ्री का हो या बी एस सिक्स का हो या फ्यूचर में अगर बी एस सेवन में नहीं भी आया तो कोई प्रॉब्लम नहीं। देखो यहाँ पर एक बॉटल का स्टैंड है, आमतौर पे यहाँ पर नहीं आता, बहुत सारे लगा लेते, अगर यहाँ पे है तो देखो ये है वो हमारा हरन का बटन। और ये बॉटल के स्टैंड को पहले यहाँ से निकालेंगे और ये डिब्बे को यहाँ लगाएंगे। उसके लिए क्या आपको एक ऐसा वाला पट्टी लगा लेना है हरन का, ये जो पोंगे हरन होते हैं ना वो हरन का पट्टी है ये, उसको ऐसे बेंड कर लेना जैसा स्क्रीन पे देख रहे। देखने के बाद ये जो मोटर है इसका ये बारीक वाला जो वाल है बाहर आना, और उसको सबसे पहले हम क्या करेंगे पाइप को लगा लेंगे। क्यों बोले तो जब हम इसको फिट कर देंगे ना तो फिट करने के बाद फिर यहाँ पर आप पाइप को नहीं लगा सकते, तो सबसे पहले इसको पाइप को लगा लेना है। लगाने के बाद ये जो डॉलर रबर दिख रहे जो ग्रीन वाले, इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा फेविक्विक लगाना है हल्का हल्का, ओके। उससे पहले क्या करना है, फेविक्विक लगाने से पहले आपको इसका एडजस्टमेंट कर लेना है। यहाँ पे जैसे स्क्रीन पे देख रहे हैं बिल्कुल पहले क्या है ये पट्टी को थोड़ा अच्छे से एंड बेंड करके मतलब सही डायरेक्शन में आपको एडजस्ट कर लेना है। क्यों बोल तो ये एक अल्ट्रेशन काम है ना, इसीलिए थोड़ा सा एडजस्ट कर ले रहे हैं हम इसको। करने के बाद देखो अब ये सही सटीक बैठ गया। तो अब क्या करेंगे फाइनली जब ये इसका मतलब सही हमको इसका डायरेक्शन और अंदाज़ा मिल गया तो अब इसको अच्छे से फेविक्विक डाल देंगे दोनों रबर में, मतलब नीचे ऊपर दोनों रबरों में अच्छा सा फेविक्विक डाल देंगे। डालने के बाद क्या करेंगे, अभी इसको एक नट बोल्ट की ज़रूरत है। मतलब अब ये जो पट्टी हम यहाँ फिट कर रहे हैं तो उसमें नट बोल्ट होना, तो देखो ये एक दस नंबर का बोल्ट है, हाफ इंच वाला, आधा इंच वाला। तो सबसे पहले बोल्ट को बिठा दिया मैं। बोल्ट को बिठाने के बाद अच्छे से इसको पहले बोल्ट को बिठाना है, फिर रबर जो फेविक्विक लगाए <coughs> उसको चिपका देना है। उसके बाद क्या करेंगे, जो दस नंबर का बोल्ट है उसको अच्छे से फुल टाइट कर देना है। ओके, टाइट करने के बाद अभी देखो और एक बात यहाँ पर एक और एक बार सॉरी बोलना चाहूँगा। क्यों बोलते देखो यहाँ पर एक और बार सॉरी, ये, ये जो पाइप लगा रहे हैं हम, पाइप लगाने के फौरी बाद आपको यहाँ पर दो वायर मिल जाते हैं। ये वायर लगाना था मैं भूल गया, तो उसके लिए I am sorry. Pipe लगाने के बाद क्या करना हमको, ये जो वायर मिल रहा है ना इसके अंदर दो हॉर्न के क्लिप लगे हुए देखो यहाँ पे, एक रेड और एक ब्लैक, मतलब रेड वाला प्लस है और ब्लैक वाला माइनस है। तो यहाँ पर मोटर के ऊपर ऑलरेडी ये डायरेक्शन दिया हुआ है कि देखो यहाँ ये वाला प्लस है और ये एरो के पास माइनस, तो ये प्लस और माइनस है, इन दोनों को ध्यान में रख के क्या करना है हमको, प्लस के जगह पर प्लस को लगाना है और माइनस के जगह पर माइनस को लगा देना है। लगाने के बाद अभी ये देखो ऐसे तो बहुत करीब दिख रहा है ये, पर आपको घबराने और डरने की कोई बात नहीं है। क्यों बोलते तो इसमें ये आपस में टच नहीं होते और बहुत स्ट्रॉन्ग भी रहते ये, तो डरने की ज़रूरत नहीं है। फिर इसको वापस से जैसा थे वैसा इसको अब हम कंटिन्यू करेंगे। तो कंटिन्यू करते वक्त क्या है, फिर जैसा फिट करना था बताया था मैं वैसा फिट कर दो। करने के बाद अब क्या करेंगे, जो वायर है ना इसको अंदर से ले लेंगे, अंदर से जो डिक्की के नीचे से और ब्रेक पैडल के ऊपर से लेते हुए हैंडल के पास लाना है। और उससे पहले क्या करेंगे, जो इंडिकेटर पार्किंग का जो वायर होता है ना उसके अंदर से, मतलब उसके आड़ में घुमाते हुए इस वायर को हम हैंडल तक ले लेंगे। लेने के बाद क्या, अब ये जो वायर है हमारा ये बाहर नहीं दिखेगा, मतलब इससे कोई डिस्टर्बेंस नहीं होगा, कोई चिल्लर नहीं दिखेगा, कचरा नहीं दिखेगा। फिर उसके बाद देखो अब ये हमारा जो डब्बा है हंड्रेड परसेंट सही फिट हो गया। अब ये जो पाइप है, ये पाइप को हमको ले जाना है ऊपर, मतलब सेम शेड तक, ग्लास तक। तो यहाँ से ये पट्टी के अंदर से इसको पाइप को पहले खींच लेंगे। खींच लेने के बाद ये देखो ये पाइप बहुत लंबा है, तकरीबन दो ढाई मीटर के उतना इसकी लंबाई है। फिर उसके बाद क्या करना है, ये जो डैशबोर्ड है इसके अंदर से जैसा स्क्रीन पे देख रहे हैं आप, बिल्कुल ऐसे ही मतलब हल्लू हल्लू करके इसके अंदर ढकेल देना है। तो यहाँ ऐसे लगा देने से क्या है मालूम, ये पाइप बाहर नहीं दिखता आपको और किसी को अंदाज़ा भी नहीं होता कि भाई ये गाड़ी के अंदर कोई एडिशनल मतलब एक्स्ट्रा फिटिंग किया हुआ है। तो दिखने में भी अच्छा दिखता और कुछ ऑफिशियल का चीज़ें भी आपकी गाड़ी में है। तो उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पर थोड़ा सा फेविक्विक लगा देंगे हम। क्यों बोले तो अब हमारा जो पाइप है वो यहाँ से थोड़ा सा बेंड हो रहा है, मतलब यहाँ से टर्निंग पॉइंट है, तो यहाँ से टर्न हो रहा है, इसीलिए थोड़ा सा फेविक्विक लगा दिए। लगाने के बाद क्या करेंगे, अब यहाँ से हम इसको टर्न करेंगे। टर्न करने के लिए क्या है, देखो ये एक पर्दा है ये हमारा, जो हम आमतौर पे बारिशों में लगाते, तो पर्दे का एक फ्रेम है, तो फ्रेम के अंदर से पाइप को ले लिया मैं। लेने के बाद क्या करेंगे, अब इसी फ्रेम के अंदर से, मतलब ये पर्दे के आड़ में, पर्दे के बिल्कुल बाजू से देखो इस तरह होते हुए ऊपर चले जाएगा पाइप। ऊपर जाने के बाद अब ये जो रॉड सेटिंग है, जिसको रॉड भी बोल सकते हैं, या फिर जो टॉप का जिसमें खैर जो भी हो, इसके बाजू से अभी जैसा स्क्रीन पे देख रहे हैं, यहाँ से होते हुए गिलास के बाजू से ऊपर, गिलास के ऊपर आ गए हम लोग। आने के बाद यहाँ पर एक बूंद फेविक्विक डालना है, हल्का सा, बस हल्का, ज़्यादा नहीं डालना है, क्यों बोलते ये जो पाइप है वो रबर का है, इसीलिए ज़्यादा डाले तो ख़राब हो जाता। अब देखो ये डब्बा है, ये पाइप हमारा यहाँ से होते हुए यहाँ पर हमारा जो पाइप है वो टर्न हो रहा, मतलब यहाँ से टर्निंग पॉइंट है। और इस पर्दे के अंदर से देखो बिल्कुल भी बाहर नहीं दिख रहा, और यहाँ से होते हुए गाड़ी के बाहर आ रहा, मतलब आउटसाइड चला गया। देखो इसके पीछे से होते हुए गिलास के बाहर आया, और ये हमारा सिम शेड, और गिलास के ऊपर आते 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 यहाँ से सीधा जाते हुए गिलास के एकदम सेंटर में, मतलब देखो यहाँ पर ये जो चूड़ी देख रहे हैं आप, ये ये हर गाड़ी के ऊपर रहती है, मतलब ये एक सेंटर है समझ लो। यहाँ से इसके बिल्कुल नीचे तक हमारा जो पाइप है वो आ गया, मतलब सेंटर तक आ गया। अब क्या करेंगे हमको, यहाँ देखो ये जो पट्टी लगा हुआ है सिम शेड का, <coughs> इसके यहाँ तक लाने के बाद हमारा जो पाइप है ना थोड़ा सा बड़ा है ये, मतलब इसकी थोड़ी सी लंबाई ज़्यादा है, तो हमको जितना ज़रूरत है उतना पाइप रखेंगे, बाकी का जो ज़्यादा बड़ा है उसको हम काट देंगे। तो उसके लिए क्या करना है आपको, काटने के बाद अभी जो नोज़ल है हमारा, नोज़ल में देखो तीन वाल है, तो सबसे पहले हम नोज़ल को इसमें फिट कर देंगे। बहुत आसान है, बस इसमें ऐसा अभी जैसा स्क्रीन पर देख रहे हैं बिल्कुल ऐसे लगा के इसको अंदर की तरफ दबा दो, ये फिट हो जाता। अब क्या करेंगे, देखो ये जो नोज़ल है ये तो बैठ गया। अब फिट करने से पहले मैं आपको एक डाउट क्लियर कर दूं। देखो ये नोज़ल जो है ना, इसको आप एडजस्टेबल है ये, मतलब इसके अंदर जैसा आप देख रहे हैं इसके जो नोज़ल के वाल है, मतलब इसको आप नीचे ऊपर या लेफ्ट राइट किधर भी कर सकते, बहुत आसान है, आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। और ये जो टूल देख रहे हैं ये कहीं ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है, हर एक स्मार्टफोन के साथ आपको मिल जाता है, जिससे हम सिम कार्ड निकालते वही हमारा पिन है ये, वो उससे निकाल सकते हैं। फिर उसके बाद ये जो नोज़ल है उसके ऊपर थोड़ा सा फेविक्विक डाल देना है, अच्छा सा फेविक्विक डालने के बाद अब क्या करना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट काम, ये जो सिमशेड है उसके बिल्कुल सेंटर में, मतलब जहाँ पर ऊपर जो चूड़ी देखे थे हम लोग वहाँ पे, या गिलास के सेंटर में भी बोल सकते हैं, एकदम सेंटर में आपको यहाँ पर ऐसे चिपका देना है। अभी देखो जैसा स्क्रीन पे देख रहे हैं एरो के पास, यहाँ पर चिपका देना है बस। आपका तकरीबन 90% से ज़्यादा काम तो ऐसा ही हो गया। देखो अभी देखो यहाँ पर ये है हमारी चूड़ी और इसके बिल्कुल नीचे सेंटर में था। अब क्या करेंगे, अंदर आने के बाद ये हैंडल के नीचे का जो कैप है इसको खोलेंगे। खोलने के बाद ये क्यों बोलते हमको कनेक्शन देना है। देखो डब्बा फिट कर दिए, पाइप फिट कर दिए, नोजल फिट कर दिए, अब हमको कनेक्शन देना है। कनेक्शन देने के टाइम पे देखो यहाँ पर एक वायर आने के बाद दो हिस्सों में बढ़ गई वायर, तो एक में है रेड एंड ब्लैक, देखो यहाँ पर ब्लैक एंड रेड है, दो प्लस एंड माइनस दो वायर है, तो इसको थोड़ी देर के लिए साइड रखो। और ये दूसरे केबल में है हमारे पास रेड कलर के दो वायर, मतलब दोनों कलर रेड कलर के है दोनों वायर। तो इसको क्या करेंगे, अभी जैसा स्क्रीन पे देख रहे हैं ऐसा बाहर निकाल लेना है हैंडल के अंदर से, और बाहर निकालने के बाद इसको थोड़ा थोड़ा छील लेना है। क्यों बोलते तो ये हमारे बटन के वायर है, मतलब अब इससे हमको बटन की सप्लाई देंगे हम यहाँ से। फिर उसके बाद ये जो बटन है आपको डब्बे के अंदर मिल जा रहा, तो इसी बटन को हम पहले इसके नट को खोल लेंगे। फिर ये भी पट्टी हमको डब्बे के साथ मिल गई थी, तो ये पट्टी होल्डर बोलते हैं इसको, तो इसको इसके अंदर फिट कर देंगे। करने के बाद ये जो इसका नट है उसको अच्छे से कस देंगे, फिट कर देंगे।
करने के बाद इसके अंदर देखो दो स्क्रू लगे हुए हैं हमारे बटन के अंदर। तो दोनों स्क्रू में कोई भी प्लस माइनस या लेफ़्ट राइट नहीं रहता, जहाँ समझ में आया वहाँ फिट कर सकते हैं। बटन है, इसमें कोई बड़ा साइंस टेक्नोलॉजी नहीं रहता। तो फिट कर दिए। फिट करने के बाद आप क्या करेंगे, जैसा ये जो स्लीव था इसके ऊपर का चढ़ा दो। चढ़ाने के बाद देखो अब ये हरन का जो स्विच है उसके नीचे वाला स्क्रू यहाँ लगाने से क्या है, एक तो लुक अच्छा दिखता देखने में, दूसरा हमको बटन में ऑन ऑफ करने में आसानी होती। बस स्क्रू खोलो और ये पट्टी में ऐसे लगा दो और वापस से जैसा खोले थे वैसा फिट कर दो। अब देखो इसमें कोई चिल्लर नहीं दिख रहा, एकदम ऑफिशियल। ये है हरन, ये सेल्फ और ये पार्किंग हेडलाइट और उसके बिल्कुल बगल में हमारा वाइफर का वाशर मोटर। तो और ये वायर जो है यहाँ से जाके साइड में नीचे आ जा रहा और बचे ये दो वायर लास्ट फाइनल। ये जो ब्लैक वाला वायर है ये माइनस का है, मतलब ग्राउंड वायर, अर्थिंग वायर भी बोल सकते हैं। और ये जो प्लस वाला वायर है रेड वाला, ये हमारा पॉजिटिव वायर। तो इसको क्या करेंगे, सबसे पहले ये जो हमारा मेन कपलर है, मतलब मेन सॉकेट है चाबी का, तो इसको खोलना है। खोलने के बाद इसमें हमको देखो सबसे पहले 12 वोल्ट की वोल्टेज की जो सप्लाई है यहाँ से लेंगे। तो रेड कलर का जो वायर है वो हमारा प्लस है, पॉजिटिव, तो इसको पॉजिटिव वाले टर्मिनल में लगा दिए। लगाने के बाद वापस से क्लिप को जैसा खोले थे वैसा फिट कर देना है। इससे क्या होता है, हमको कोई वायरों को हम काट रहे नहीं, कोई वायर को डैमेज नहीं कर रहे, बस क्लिप को निकाल रहे वापस से लगा दे रहे। अब ये जो ब्लू वाला होल्डर निकाल रहा मैं, इसको हम यहाँ से अर्थिंग लेंगे, मतलब नेगेटिव वायर। अगर आप इसको निकालना नहीं चाह रहे तो यहाँ पे देखो ये जो सेंटर का होल है यहाँ पे लगा देना है ये ब्लैक वाला वायर। और ज़रूरी नहीं है कि यहीं लगाना है या नहीं लगाना चाह रहे तो कहीं भी बॉडी में नटिंग है, मतलब नेगेटिव। फिर उसके बाद इसको जैसा खोले थे वापस से ऐसा लगा दिए। अगर आप ऐसा तरीका आजमाए तो। अब देखो फाइनल डेमो ये है हरन और उसके ऊपर है सेल्फ, ये पार्किंग, ये हेडलाइट और उसके बिल्कुल बगल में है हमारा वाइफर और वाइफर का मोटर। शायद आपको साउंड भी सुनाई दे रहा होगा मोटर का। तो यहाँ से जब बटन दबाएंगे तो देखो बिल्कुल एक्सलेटर सॉरी ब्रेक पैडल के बिल्कुल बगल में हमारा ये डब्बा है पानी का। तो ये ढक्कन खोलेंगे और इसमें पानी डालेंगे। इसमें तकरीबन दो लीटर के उतना पानी आ जाता। तो सबसे पहले पानी के एक लीटर पानी डाल लेंगे हम। तो इसमें ज़्यादातर फ़िल्टर पानी डालेंगे, क्यों बोलते तो बोरिंग का पानी क्या है, कभी कभार इसके ऊपर धब्बे बैठ जाते हैं गिलास के ऊपर, तो ज़्यादातर बोरिंग का पानी ना डालें, फ़िल्टर का पानी डालें तो अच्छा है। और उसमें कभी शैम्पू या फिर कुछ सर्फ भी डाल लिए तो भी चल जाता, नो प्रॉब्लम। फिर उसके बाद देखो ये डब्बा हमारा कंप्लीट हो गया हंड्रेड परसेंट। यहाँ आवाज़ भी शायद आ रही होंगी आपको सुई बोल के, देख सकते हैं, मतलब मोटर चालू है हमारी। अभी देखो ये प्रेशर मार रहा है, देखो ये तीन डायरेक्शन में गिर रहा पानी, मतलब अलग अलग हो गया है, एक किधर की जा रहा और एक किधर की जा रहा और एक किधर की जा रहा। तो अब इनको हम तीनों जो वाल है उनको एक डायरेक्शन में लाएंगे। तो देखो यहाँ तीनों वाल है, तीन अलग अलग दिशाओं में चले जा रहा। तो इसको सेट करने के क्या है, मैं आपको स्टार्टिंग में मतलब बीच में ही बताया था कि जो हमारा सिम कार्ड का जो टूल होता है, मतलब जिससे हम सिम कार्ड निकालते हैं, उससे क्या हमको एडजस्ट कर सकते हैं। जैसा देखो स्क्रीन पे हम अभी जैसा देख रहे हैं साहब, अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हैं। देखो अब फाइनल हो गया। अभी क्या है, तीनों के तीनों जो प्रेशर है वो एज it is अपने गाड़ी पे गिर रहा।
हाँ डाल डाल,
देख सकते हैं अभी कितना नीट एंड क्लीन, मतलब अभी तो सिर्फ ये पानी गिर रहा।
बस ठहरिया।
अब इसको जब वाइफर को चालू करेंगे ना तो अब इसका रिजल्ट देखो आप।
हाँ वाइफर डाल अभी।
तो देख सकते हैं कितना नीट एंड क्लीन है, ऐसा नहीं लगेगा कि किसी को। और यहाँ पर देखो पानी नीचे भी आ रहा। तो ये एक डेमो था, सबूत था। तो ये था वीडियो, उम्मीद है आप तमाम को पसंद आया होगा और समझ में भी आया होगा। तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना। और एक दूसरी सबसे ख़ास बात, अगर आपको ये ख़रीदना है तो कहाँ से ख़रीदे। देखो ये ऑनलाइन में आपको नहीं मिलता और ना ही ऑफलाइन में मिलेगा। क्यों बोलते तो ये एक प्रोटोटाइप है, मतलब ये अभी कंप्लीट नहीं हुआ, इसमें और मतलब ये बन रहा है, मतलब इसके ऊपर और रिसर्च चल रहा, काम चल रहा। तो हो सकता है ये फ्यूचर में आने वाली जो गाड़ियां हैं जैसे बी एस सेवन या बी एस एट, मतलब जो अगले साल या उसके अगले साल नई गाड़ियां जो आएंगी उसमें आपको ये इनबिल्ड होके मिलेगा। और अगर ये कभी ऑनलाइन हो गया तो इसी वीडियो के नीचे मैं लिंक लगा दूंगा, या फिर अगर नंबर हो तो नंबर भी लगा दूंगा। तो अगर अभी तो नहीं है, शायद फ्यूचर में अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो इस वीडियो के नीचे एक बार डिस्क्रिप्शन भी चेक कर लेना। बस ये एक प्रोटोटाइप था, मतलब एक डेमो था आप तमाम को बताने के लिए, और एक फीडबैक लेना था कि भाई ये तरीका सही है या गलत है। अगर सही है तो और इसमें कुछ कमी या ज़्यादती करने की ज़रूरत है, और अगर गलत है तो गलत क्यों है, कुछ गलती है तो उसमें भी आप कमेंट करके बताओ। क्यों बोले तो ये प्रोटोटाइप जो होते हैं ना, मतलब ये कस्टमर से फीडबैक लेने के लिए होते हैं। मतलब पहले तो क्या पब्लिक में इसको रिलीज़ करते और पब्लिक से इसका मशवरा लेते, मतलब कि भाई कम करना चाहिए या कुछ ज़्यादा करना चाहिए। तो उसी तरह ये एक वीडियो आपके लिए एक ओपिनियन भी हो सकता। तो इस वीडियो को आप शेयर भी करो और आपका अपना ओपिनियन इस वीडियो के नीचे कमेंट में ज़रूर लिखो। क्यों बोले तो ये वीडियो में जो आप देखें स्प्रे मोटर या वाइफर का विंडशील्ड स्प्रे मोटर, खैर अलग-अलग नाम से भी बुलाते इसको, तो अपने को उससे कोई लेना देना नहीं है। बस आपसे एक रिक्वेस्ट कर रहा हूँ मैं, अपना फीडबैक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में ज़रूर लिखना और शेयर ज़रूर करना। क्यों बोले तो आने वाले फ्यूचर में B S seven and B S eight की गाड़ियों में आपको ये इनबिल्ड देखने को मिलेगा। तो उसके लिए आप तमाम लोग तैयार हो जाओ और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करो और उससे पहले लाइक करो। और हाँ, अगर चैनल पे नए हैं या पहली बार आए या रेगुलर भी मेरे वीडियोस देख तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें।